दिवानी का मुकदमा होने के बावदूद पुलिस करवा रही है बटवारा कोट को ताक पर रखकर पीडित को लगतार प्रशासन दोरा किया जा रहा है प्रताडित आप देख रहे हैं इक्राइम न्यूस 24 सभिया जफर के साथ आईए एक नज़र डालते हैं देश दुनिया की कुछ खास खबरों पर उन्नाव थाना बांगर महु छेत्र के अरविन सिंग पुत्र सौदाम सिंग निवासी ग्राम पलिया जिसका दिवानी वाद 1038 बटे 2011 दावा इश्क कारकवा हरिनंदन सिंग के खिलाब CJSD उन्नाव के समच विचारा धीन है जिसमें विपच्छी हाजिर है और अपना जवाब दावा भी दाकिल किया है लेकिन इसके बाद लगातार पीडित पक्ष को जवरन बटवारा करने का बागर महुपुलिस दावाब बना रही है जिसका मुकदमा उप्रोक्त है और हाजिर है और मौके पर अवैद कवजा करने के लिए अवदेशा पतनी धर्मेंद लगातार असफल प्रयास कर रहे हैं और लगातार पीडित के साथ मौके पर मारपीट भी किया जिसको लेकर थाने पर दोन पक्षों को बुलाया गया था दूसरे पक्ष के लोग वहाँ पर भी गाली गलोच करके थाने से वापस चले गए लेकिन थाने से कोई भी दबंगों पर करवाई नहीं की गई और मेरे भाई योगेन सिंग को थाने में बंद कर दिया और अभी भी थाने में बठा रखा है तीन दिन हो जाने के बाद भी मेरे भाई को नहीं चोड़ा गया जबकि दूसरे पक्ष को उसी दिन चोड़ दिया गया पीडित ने बताया मारपीट की शुरुआत पहले अब देशा ने की थी जिससे पीडित के बतीज़ों को गंभीर चोड़ने आई हैं जिसको उसे कल मेडिकल के लिए चोड़ा गया था और आजपुना उसी व्यक्ति को थाने में बठा लिया गया इसके विपरित दूख्षरा पस लगतार पताडित कर रहा है उसकी उची पहुंच के चलते कोई भी करवारी मेरी तरफ से नहीं हो रही है उन्नाव से जिला ब्यूरो मुहम्मद जमाल की खास रिपोर्ट इस समय आपका भाई कहा है वह थाने बंद है कितने दिन हो गए थिद दिन हो गये रहा है क顏 ड़रो कोने वैं कर बाउर कर बना रहा है कि है